रजोनिवृत्ति प्रत्येक महिला के जीवन में आने वाला वह समय होता है जब उसका मासिक धर्म धीमा या फिर स्थायी रूप से रुक जाता है। महिला की उम्र का बढ़ जाना भी इसका एक प्रमुख कारण होता है। यह प्रक्रिया तब उत्पन्न होती है जब अंडाशय एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का उत्पादन बंद कर देता है। इस समय महिलाओं के शरीर में संक्रमण के कारण गंभीर बीमारी भी उत्पन्न हो सकती है। इसके लिए Everteen menopausal relief natural capsules को प्राकृतिक और शक्तिशाली आयुर्वेदिक सूत्रीकरण के द्वारा तैयार किया गया है। यह कैप्सूल इस समय होने वाले संक्रमण को फैलने से रोकने में सहायता करता है। Everteen menopausal relief natural capsules रजोनिवृत्ति की शुरुआत के साथ ही महिला के जीवन में कई तरह के बदलाव देखने को मिलते हैं, जैसे रात के समय अत्यधिक पसीना आना, गर्म चमक, नींद न आना, मनोदशा मनोदशा में बदलाव, ज्यादा चिंता करना आदि। कुछ मामलों में महिलाओं में निम्न लक्षण देखने को भी मिलते हैं, जैसे छाती, चेहरे और सिर में अचानक से गर्मी सनसनी महसूस होना, निस्तब्धता और कभी-कभी ठंड लगना। महिला को अपने आप में आने वाले इन परिवर्तनों को अपनाने के लिए तैयार रहना चाहिए, जिससे उसका दिन प्रतिदिन का जीवन अचानक से परेशान न हो। इसके लिए एवर टीन द्वारा तैयार किया गया Everteen menopausal relief natural capsules प्राकृतिक रूप से शरीर में एस्ट्रोजेनिक प्रभाव पैदा करके हार्मोन के उत्पादन को संतुलित करता है। इस कैप्सूल में एस्ट्रोजन, फाइटोएस्ट्रोजन पाए जाते हैं, जो रजोनिवृत्ति के दौरान प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन जैसे हार्मोन के कम स्तर के प्रभाव को संतुलित करने में मदद करते हैं। लाभकारी फायदे: ज्यादा गर्मी लगना और अधिक पसीना आने की समस्या में लाभकारी। प्रभावी एचआरटी के लिए प्राकृतिक रूप से सुरक्षित उत्पाद। शरीर को दोबारा से पूर्व रजोनिवृत्ति की प्रक्रिया के लिए तैयार करने में सहायक। लस, अंडा, डेयरी, नट, मछली, पशु आदि उत्पादों और संरक्षकों से मुक्त उत्पाद। Everteen menopausal relief natural capsules capsule को स्त्री स्वास्थ्य और स्वच्छता विशेषज्ञ FSSAI, GMP और ISO द्वारा अनुमोदित आयुष सुविधा के तहत USFDA के साथ पंजीकृत किया गया है। इस कारण यह हर्बल उत्पाद महिलाओं के प्रयोग के लिए बहुत ही लाभकारी है। कैप्सूल में प्रयुक्त सामग्री। एवर टीन प्राकृतिक रजोनिवृत्ति राहत कैप्सूल के पैक में प्रत्येक 600 mg कैप्सूल में ब्लैक कोहोश, शतावरी, शतपुष्प, चंद्रशूर, शंखपुष्पी और जटामिनी और जटामी के अर्क को शामिल किया जाता है। प्रयोग करने की मात्रा इस कैप्सूल का प्रयोग खाना खाने के बाद सुबह दो कैप्सूल और रात में दो कैप्सूल की मात्रा में प्रयोग करना चाहिए। इनका प्रयोग करने से पहले अपने चिकित्सक से परामर्श कर लेना ज्यादा उचित रहता है। सावधानियां: गर्भवती और स्तनपान करने वाली महिला को इसका सेवन नहीं करना चाहिए। बच्चों की पहुंच से इसे दूर रखें। अगर आप किसी दूसरी दवा का सेवन कर रही हैं तो इसका प्रयोग ना करें। चिकित्सक से परामर्श करके ही इसका सेवन करें।
आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आप किसी बीमारी या health से जुड़ी कोई भी जानकारी पाना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल से ऐसी ही health से जुड़ी जानकारियाँ पाने के लिए हमारे चैनल स्टे हेल्दी को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।